आज मैं लेकर आई हूँ लौकी की शानदार रेसिपी जिसमें ज़्यादा मेहनत नहीं है तो इसको बनाना तो बिल्कुल बनता है। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही में जो बेल आइकन है उसे दबाएँ ताकि मेरे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। तो मैंने यहाँ पे 700 से 800 ग्राम जितना लौकी ले लिया है, उसे अच्छे से धोकर इसके छिलके हटा दिए हैं और इस तरह से मैं काट कर ले रही हूँ। मोटे मोटे पीसेस में हमें काट कर ले लेना है, चाहे इस तरह से काटे या फिर क्यूबिक शेप में काटे। मैंने कुकर गरम करने रख दिया है और उसमें हम डाल देंगे दो टेबलस्पून घी और ये जो लौकी हमने काटे हैं वो भी हम इसमें डाल देंगे और करीबन एक से दो मिनट इसे हम भून लेंगे। इसमें डाल देंगे केसर, थोड़े से इलायची के छिलके, यानी यहाँ पे मैंने पाँच इलायची के छिलके डाले हैं और जो इलायची है उसे कूट कर साइड पर रख दिया है, वो हम एकदम लास्ट में डालेंगे। और इसे हम प्रेशर कुक करने वाले हैं तो इसमें पानी नहीं डालेंगे, हम दूध डालेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक कप दूध डाल दिया है, अच्छे से मिक्स कर दिया है। ढक कर इसमें हम दो सीटी लगा कर ले लेते हैं। और ये देखिए बहुत बढ़िया से ये कुक हो गया है। दो सीटी लगा लेने के बाद मैंने गैस ऑफ़ कर दिया था। हल्का सा ठंडा होने के बाद, यानी जब हम कुकर खोल पाए तब तक उसे मैंने ठंडा कर दिया और फिर खोलने के बाद ये देखिए इसे इस तरह से मैश करके ले लेना है। इस दौरान अब मैंने गैस ऑन कर लिया है। अच्छे से हम इसे मैशर के मदद से मैश करके ले लेंगे। हलवा बनाते वक्त हम दूधी या गाजर जिस चीज़ का भी हलवा बना रहे हैं उसे हम कद्दूकस करके लेते हैं। तो वो कद्दूकस करने का जो टाइम है, जो मेहनत है, वो कुकर में बनाने से बच जाता है। मीडियम टू हाई फ्लेम पर हम इसे पका लेंगे। हमने अभी तक शक्कर नहीं डाली है, इसलिए हाई फ्लेम पर हम इसे पका सकते हैं, लेकिन कंटिन्यूसली इसे इस तरह से हिलाते रहें। और अब ये देखिए इसका टेक्सचर दरदरा सा, हल्का सा दरदरा है ये। और अब ये देखिए इसमें जो लिक्विड जो हमें नज़र आ रहा था वो अब बहुत ही कम नज़र आ रहा है। इस स्टेज पे हम अब शक्कर मिला देंगे। तो चलिए इसमें डाल देते हैं करीबन आधा कप चीनी और इसे अच्छे से हम मिक्स कर देंगे और साथ ही में हम इसमें मिला देंगे तीन टेबलस्पून फ्रेश मलाई। हम यहाँ पे मावा का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं, लेकिन मलाई से भी उतना बढ़िया टेस्ट आएगा जितना मावा से आता है। बहुत बढ़िया लगता है। आप मलाई डालकर ज़रूर ट्राई कीजिए। अब आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर, ये काफ़ी लिक्विड है, हमें इसे और पकाना है। तो इसका फ्लेम कर देते हैं लो और कुछ ड्राई फ्रूट्स हम रोस्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने लिया है एक टेबलस्पून घी और उसमें मैं डाल रही हूँ काजू, बादाम, पिस्ता।
हल्का सा भून लेने से जो ये ड्राई फ्रूट्स है ना, उसका टेस्ट बहुत बढ़िया आता है। आप कोई भी रेसिपी में ड्राई फ्रूट्स को हल्का सा भून लेने के बाद उसका यूज़ करें, बहुत बढ़िया आपकी ये मिठाई बनेगी। चलिए तो ड्राई फ्रूट्स तैयार हो चुके हैं। अब देख लेते हैं कि हलवा तैयार है या नहीं। जी हाँ, ये देखिए, इसका टेक्सचर देखिए, हलवा कढ़ाई छोड़ना शुरू हो गया है। हल्का हल्का घी भी आपको नज़र आ रहा होगा और दानेदार भी ये बनकर तैयार हुआ है। जो मलाई का इस्तेमाल हमने किया था ना, तो ये देखिए इसमें आपको थोड़ा छोटे-छोटे दाने भी नज़र आ रहे होंगे। इस स्टेज पर आप ग्रीन कलर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने कलर का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं किया है, नेचुरल ही रखा है। अब इसमें हम मिला देते हैं ड्राई फ्रूट्स। थोड़े ड्राई फ्रूट्स मैंने साइड पर रखे हैं गार्निशिंग के लिए। पहले मैं ना ड्राई फ्रूट्स को यूँ ही डाल देती थी बिना रोस्ट किए, लेकिन जब मैंने एक बार ड्राई फ्रूट्स को इस तरह रोस्ट करके डाला ना, तो उस रेसिपी का जो टेस्ट था इतना एनहेंस हो गया। तब से मैंने ड्राई फ्रूट्स रोस्ट करके डालना शुरू कर दिया। अब टेक्सचर मुझे एकदम सही लग रहा है। आ, मैंने गैस ऑफ कर दिया है और अब इसमें हम मिला देंगे एक टेबलस्पून इलायची पाउडर और इसे हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। और चाहे तो गर्मा-गर्म सर्व करें या इसे एकदम ठंडा करके खाएं। गार्निश कर रहे हो इसे ड्राई फ्रूट्स के साथ। ट्राई करना तो बनता है जब बनाना है इतना आसान। तो ये देखिए, बिना कलर डाले, बिना मावा, बिना कंडेंस मिल्क ये कितना बढ़िया बना है। उम्मीद है आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। मिलते हैं अगले रेसिपी के साथ। Till then bye.